टैशर्ट करते हूं घैसा कि हमने इस क्लास में देखा था कि अगर हमें किसी प्रोग्राम में करनी यूजर से जैसे हमने यह प्रॉआड किया जैसे क्लास में देखा था यहां अगर हम इस परडूलर केरेक्टर एरे का डेटा यूजर से रीड करना चाहते हैं मैसेज देना चाहते हैं तो दे दिया एंटर इस्ट्रिंग करने के लिए हमने प्रवाइड कर दिया आइधर इसकेन और गैट्स दोनों में से कोई सब्सक्राइब में तरीका क्या रहता है परसेंट एस फॉर्मेड इस्पेसफायर देते हुए एरिका नेम अपने एड्रेस को फुद रिपेसेंट कर देता है या फिर यही गैट्स में प इसके एंट करेगा डाट लेगा जबकि हम यहां पर बात करें यह जो है यह अन्फार्मेड ढ़िए के वर इश्ट्रिंग के लिए अवी लिए वाले सैंस मैं इस के लिए संस में फॉर्में से वाल्य बेल्यू अलग-अलग बैरीवल अन्टेनर में रीड करवा सकते हैं एक साथ मल्टीपल पैरामीडर सब्सक्राइब कर सकते हैं इस पर से अंदर इस पेस टैब और एंटर अलाउड नहीं है और इस पेस से पहले वाले श्टरिंग कंसीडर कर लिए पर जैसे प्रीवेस्ट क्लास में एक जैसे हम प्रॉइट करें हम दे रहे ते गुछ ऐसा वैरी वल आ यह वह यह जो भी वेरीबल नेम दे रहा है वह आपकी अपनी चोईस है आई भी दे सकते हो काउंट वाले सेंस में सी काउंट या लेंद के लिए एलिये कुछ भी आप वाइड कर सकते हो हम करके रहे थे कर रहे थे कि जब तक इंड की या अडिंग को बताता है वह कौन सा बता आता है जो इश्ट्रिंग की एंडिंग को जब तक यह नहीं आता तब तक इस तरहीं की अवेलेबल अब रहे थे हैं कि लेंग वेली अगर प्रिंट करना चाहें तो ऐसे प्रिंट करवा सकते हैं परसेंट इसे तो एक इंटीजर वैलिए आई उसे हमने प्रिंट कर वा लिए इस तरी समय प्रिंट कर वापस देख रहें सी एक्जाम्पल को हमने तो यह तो इसे कंपाईट एंड एक्जीट यह करेगा कैसे जैसे हमने दिया आपको बेंटर लगे बड़ अगर हम यही चीज जो अभी आप देख रहे थे यही चीज एक predefined function की help से अगर perform करना चाहते हैं एक ऐसा function जिसे हमने define नहीं किया जो पहले से defined है वह कैसे काम में ले सकता है उसे अब देखेंगे लेकिन उससे पहले एक बार यहीं सेंव वर्किंग अगर हम अपने बनाये वुए function में प्रॉइड करते तो कैसे प्रॉइड करते हैं उसे भी देख लेता है क्योंकि आप एरे function प्रॉइड किया जिसके पास इस ए को भेजते और फाइनली यह function लाके रिटन क्या कर देता उसकी लेंट प्रॉइड करते था जिसे हम वैरियेबल में अगर सोचा यह function ने पैरामीटर इसमें किस तरीके का पहुंच रहे एक करना चाहिए तो बी देदिया वैरियेबल यहां जो भी रिक्वाइड है वो प्रॉइड कर सकते हैं जैसे आई वैरियेबल क्रियेट किया बी आफ आई में चेक करने जब तक नल करेक्टर नहीं आता जला है इंवी सवार्वन भी धटन करना यहां पर ए जो फरीजन से अपने भेस एडर्रेस को रिप्रेजिक कर रहा था वही एड्रेस दे दिया बी को और बी यहां पर या तो पॉइंटर होता है या एर्रेस दोनों में से आप कुछ भी दे सकते हैं क्योंकि एक्षली में बैक्डाउंड में यह वही पॉइंटर राली अप्रोच के वर्क कर रहा है यहां पर बी एक पॉइंटर की तरह है वही यली मनें युल करते यल्स आप利ण के अंदर हमने अंबने एस नंतने बीदिन प्रेंट उंट प्रॉइंट करा दरानों इस रिलशम का टिर्विशन कैसे दिल इते तो हैं educate कर रहे होता कुछ ऐसे जहां आइडेंटिपायर नेम से नहिस तरह से यह प्रॉइन कर प्रवाइड किया एक्सियूट किया इस टिंग अगर हमने दी एक्सिट एक्साइज टी प्यूर्स वही सेम डेटा और वही लैंग हमाल सामने आप यह क्या है एक्सांपल इस ट्रिंग मैं यूजिंग यूजर डिफाइन फंक्शन इसी को हमने एक पर कॉपी पेस्ट किया मारओ करें इस वर गैश्वार घॉर्स इन्याने मैं दिफाइन बहुटा अबार एसा पहले ही कोई फंक्शन डिफाइंड है एक ठी डिफाइन प्रिंट करने के लिए डिस्प्ले नहीं है प्रिंट एफ है है नाम हमने नहीं दिया पहले से डिफाइंड है जिस नेम से उसी नेम को हम यह काम मिलें इस पर्टिक्लियर प्रोग्रम को हुम क्मपाइल कर रहे हैं इस प्रोग्राम को कंपाइल करने के बाद एक्सियूट करते हैं और दिखते हैं आउटुट क्या आता है सेम वही इस्टिंग देते हुए अगर चेक करें तो वही आउटुट हमें फिर से विसीबल होगा और इस फांग्शन जैसा श्टिंग लेंग विलिबन उस तरह के बहुत से प्रिडिफाइन वांगर व्हांग हम यही पर बात रहां है है अगर हमें स्टिंग का रिवर्स फैंड आउट करना के बाद हम यहां पर श्रिंकर रिवर्स फाइंड आउट करने के लिए एश्टियार आर इवी फॉंक्शन अगर काम में लेते हैं और प्रिंट करते हैं परसेंट से उस एक को कंपाइल कर रहा हम इस प्रोगाम को पहले हैं चेंजेस कर लेंगे थोड़े बहुत अभी कंपाइल किया एक्जिविट किया और यहां कि आगर देता है एबी सीडी यह डी सी भी आ गया है कि क्या अप्रोच है यह अप्रोच कुछ ऐसी है एश्टियार आरी फॉं क्या करता है कि इसका जो भी पैरामीटर इस्ट्रिंग है उस इस्ट्रिंग को यह रिवर्स कर देगा एक एड्रेस दिया गया वहां से श्टार्ट रखे नल कैरेक्टर तक की पोजिशन तक यह कंपेर करेगा कि कहां तक श्रिंग अवेलेगा और उसके रेस्पेक्टिवली इसरी को रिवर्स कर देगा तो श्रिंग का रिवर्स फाइंड आउट करना है था बाती चीज़ है जो नहीं चीए वो तो हटा देता है जैसे लैंद के लिए नहीं चीए रिड या तो इसके नहीं से करते हैं यह गैट से वही एक की वैलियू जो इसका पैरामीडर था उसी में चेंजेस कर दिया तो कुछ इस तरह से हमें यह विसिबल हो रहा है एक्सेट किया वापस से हमने दिया एक बात कर रहे हैं इस ट्रिंग अगर हमें कॉपी करवानी है हम जैसे मैसेज देता है एंटर फर्स्ट इस एक और रीड कर लेते हैं फिर उसके बाद हम यहां पर क्या करना चाहते हैं वह श्ट्रिंग कॉपी करना चाहते हैं जिसके लिए फंक्शन है है एस्टी आज सीपी वाई फाइनली हम यहां पर क्या करना चाहेंगे उस सेगें को प्रेंट करना चाहें जैसे मैसे दे दिया सब्सक्राइब करना चाहते हैं लाजिकल सेंस में अगर हम किसी वैरियेबल की वैल्यू दूसरे वैरियेबल में असाइंड कर रहे होते हैं उस तरीके से अगर सोचा हम किसकी वैली किसमें करना चाह रहे हैं एक ही वैल्यू असेंड करना चाहते हैं बीके अंदर लेक्सिकल मेनर में हमने इस तरह से प्रवाइड कर दिया अगर डारेक्ली ऐसा करते तो एरर शो कर देगा क्योंकि ए और बी दौनों एरे अविलेबल है और एरे का नेम एड्रेस फूल प्रेजेंट करता है और बी को जो एड्रेस मिला हुए वो एड्रेस चेंज नहीं करेग बी एक एरे है जिसे स्टैटिक मेमरी एलोकेशन हुआ है एक बार जितनी मेमरी मिल गई उतनी मिल गई वो चेंज नहीं करना चाहता है तो इसकेस में हमार पास यह जो अविलेबल हो रहा है एरर असाइन्मेंट टू एक्स्प्रेशन विद एरे टैप यह अलाउड नहीं है बी के अंदर डाइरेगली एक असाइन करना अलाउड नहीं है बड़ हम ऐसा कुछ करना चाहते हैं कि एक को असे करना चाहते हैं तो धान से देख थे एक प्रिदिफान फंक्शन अविलेबल है इसमें दो पेरामीटर देने लेकिन ध्यान रखना आपको जिस में कॉपी करन करना है और जिसको कॉपी करना है वो बहरें तरिफे तरीगे सापकी जस्में अब को चीर है वो तो आप दोगे पहले और जहां से आप लेकर आ रहें वो सोर्स आप प्रोवाइट करोगे बाद में यह आप ऐसे भी समझ सकते हैं असाइन्मेंट वाली चीज अगर आपको जाने हैं तो उससे आप रिलेट करते हुए देख सकते हैं दो पैरमीडर देने लेकिन किसको किसमें करना है एक डेटा यूजर से रीड किया है वी में गार्वेज चल दा है अगर हमने बाइचांस उल्टा दे दिया होता एक ओमा बी दे दिया तो बी का जो गार्वेज डेटा है वो ए में पहुच जाएगा मतलब ए भी पुराना क्योंकि एक मालब अगर होता है यहां तो उसका मतलब होता आप वी की वैल्यू ए में असाइंड कर रहे हैं अभी हमने दिया एक वैल्यू बी में असाइन कर रहे हैं क। सब्सक्राइब किया और अब एशटीयार रीटर देखा चाहे एश्तीयार कॉन सी इन के लिए इस्टिंग डॉटटेश गैट्स और पूर्स के लिए नहीं जो आप पहले से इंक्रूट कर चुक्त हैं बट एश्टियार आरीवी एश्टियार सीपी वाई एश्टियार एलिए जैसे प्रोग्राम को हमने किया कंपाइल एंड एक्सिकूट यहां पर हम प्रोवाइड करने जैसे एक बार वापस देखते हैं हमने अब हम जो बात करते हैं वह है इस्ट्रिंग कॉपी करने अब हम जो बात करते हैं वह है यह जो प्रीडिफैंड फंक्शन अविलेबल है उसके लिए हम ऐसा कुछ करने कि ए बी और सी हमने तीन एरे प्रोगा एंटर फर्स्ट इस्टिंग से हमने एंटर सेकंड इस्ट्रिंग और इसकी हमने रीड खल लिया बी या तो इसके एनफ से यह गैट से और जैसे यह बी क्या है अगर एक कॉमा बी तो उस केस में फर्स्ट इस्ट्रिंग चेंज हो गई इससे पहले हम यहां पर अगर एक कॉमा बी प्रोवाइड है तो एस्टिया सी एटी का जो सैंसर समझने के लिए ऐसा कुछ लिख रहा है कि ए इक्वाल ए फ्लस दी यह समझने के लिए लिए है अदरवाइस यह है नहीं ऐसा ओप्रेशन यह क्या करेगा ए और बी को मर्ज करके ए में प्रोवाइड कर देगा है कि हम यहां पर फाइनली प्रिंट करता है फर्स्ट इस्टिंग और सैकेंड इस्टिंग दॉन तो किसका डेटा चेंज हुआ वो देख लेता है ए और बी दू पखाड है और मिटर हैं पहला कि दूसरा अगर रहानि किया मैं में हमने ते सब्सक्रादिक को इम्री में और स्टियра को कि और प्रीवाड ऑसनी अंतरे में परण के लिए और इस के अगरा हम यहां पर है इस करते हैं और देते हैं सबस्द करते हैं सबस्द एबी सिर्टी एन एकशाइज केसे बूंज सेकेंड में तो यह अप्रोच क्या है पहली स्ट्रिंग में ही डूसरे को मर्च कर देगा तो कैसे कर रहे होते हैं अब हम जो बात कर रहे थे उसके लिए यहां पर हमने फर्स इस्टिंग रीड की सेकंड रीड की और थर्ड में लेकर आना चाहते हैं यह डेटा मलब फर्स्ट वही पुरानी वैलियू रहे और थर्ड में आ जाए तो इस बार हमें क्या करना है अगर ऐसे रखा तो उसे यह वर्किंग तो वही प्रोवाइड कर दीना और इसके सब्सक्राइब करना हुथा दूश्रिंग को तीसरी में प्रोवाइड करना हुथा दूश्रिंग को तीसरी में प्रोवाइड करने मर्ज करते ए और बी की मर्जिंग से सी में रिजल्टेंट वैल्यू हमें चाहिए यह जैसा था वैसा कि वैसा ही अविलेबल होना चाहिए तो उस अप्रोच में हम लॉजिकल सेंस में तो प्रिवेस क्लास में बात करी चुक्ए लूप प्रोवाइड कैस है एक अंदर था अगर राजस्थान तो सी में बेज दिया राजस्थान और फिर सी में अगर राजस्थान पहुच चुका है और बी में रॉयल्स है तो कॉंकेट कर दिया तो आजएगा सी के अंदर राजस्थान रॉयल्स यह तो क्या तरीका रहा अगर आप इसे लैक्सिक हम कर रहे हैं इस अप्रोच से हम कर रहे हैं C equal A plus B lexical manner में हम इसे समझ रहे हैं मतलब यह directly ऐसा नहीं है क्यों समझने के लिए अगर करना तो पहले सी में दे दिया और जो भी सी में है उसी में प्लस कर दिया तो इसके से में रिजल्टेंट वैल्यू आ चाहिए कंपाइल कि हमने इसे कर रहे हैं अगर हम देते हैं ABCD एंड XYZ तो रिजल्टेंट सी इस्ट्रिंग जो थी थर्ड इस्ट्रिंग उसमें ABCD एक्सट्रिंग जबकि फर्स्ट में ABCD सेकिंड में XYZ एड़ एज़िस चलता और यहीं एक्जिउशन में तापस एक्पर एसी राचस खान एंड रॉयर्स ऐसा कुछ अगर हम प्रोवाइड करते हैं तो फाइनली हमार पास राजस्थान और रॉयल्स तो फर्स्ट है और सेकिंड में था थर्ड में पहुंचिया राजस्थान रॉयल्स एंड एक चीज और इनकेस अगर बाईचांस आप ऐसा कुछ करना चाहते हैं कि यहां पर एक्सिकल मैनर में पहले अगर एक्स्प्लेंट करें तो यहां पर कुछ आप ऐसा करना चाहते हैं कि एक के साथ वह स्पेस भी अगर आप देना चाहते हैं क्या करना चाहते है तो सी की जो पुरानी वैल्यू है कृस्पेस भी आजाए फिर उसके बाद सीकी जो पुरानी वैल्यू जाए आ चुके हैं उस केसमें अप। को लेके आना चाहते हैं तो कैसे लेकाएंगे उसे भी दिख लेते हैं अगर बाइचांज आप ऐसा कुछ चाहते हैं कि उन दौनों में बीच में एक स्पेस भी चाहिए तो यहां पर हें नहीं एक इस पेस वाली इस अगर वाले कर दएपनाइड कियायए वालीनोर्य किया इस तरिए से अगर दिया कंपाइल किया एक्सियूट किया हम देने अगर राजस्थान रॉयल्स इस केस में राजस्थान इस्पेस रॉयल्स आगिया धर इश्टिंग के लिए कि अगर आपको कोई क्वेस्थान पूछा गया है कि दूए श्रिंग मर्ज करनी है तीसरे में रिजर्ब वाइट करना है तो इन सब चीजों की जड़त नहीं है आप सिंप्ली बिल्कुल इस तरह से आप प्रोवाइट कर सकते हैं जहां पर हम क्या कर रहे हैं ए और बी मर्ज करके सी को प्रोवाइट कर रहे हैं वापस देख लेते हैं राजस्थान और रॉयल्स थिया इसके सब बिना इस पेस के वह मर्जू इस तो यह था सब्सक्राइब कर देख रहे हैं अब हम जो बात कर रहे हैं वह बात करते हैं इस्ट्रिंग के कंपेर्जन के लिए करना चाहते हैं एक तरियर से जैसे आप डिक्षणरी चाहिए अगर सभी समझते हैं तो थिस्ट परवर और से वर्ड़र के शाट करके हैं तो कौनसा वाला ध। छेक क्रने का एक तरीका होता है एक अप्रोच होती हैं वह चीजद यहां पर पर ना चाहते हैं तो उसके लिए प्रीडिफाइन फॉंक्शन है एक प्रीडिफाइन फॉंक्शन अवेलेबल है जिसमें अगर हम यह दोनों इस्ट्रिंग्स प्रॉइड रहते हैं ए और वी तो फाइनली यह लाके देता हैं हमें एक इंटीजर वैल्यू यह हमें फ्रीफामिन अगर हम जो इंटीजर वेल्यू लाके दे रहा है एक बार पहरा है उस वैल्यू को हम चेक करते है कि वह वैल्यू क्या है तो हमने यहां पर जैसे परसेंट डी से वह यू प्रिंट करने चाहिए आई हमने इस पर डूलर प्रोगां को कंपाइल किया यहां आई वेरीबल होना तुझी है एक इंट आई हमने प्रॉइड कर रहे हैं इस्ट्रिंग अगर हम देते हैं सपोस यहां पर एक्जामपल ए बी सी डी और दूसरे इस्ट्रिंग हमने प्रॉइड कर दी से इस तो यहां पर जो क्या चीज़ डिफरेंड है तो एक बार आस की वैलिउ का डिफरेंड इस्ट्रिंग दिफरेंड नहीं है तो यहां पर जो defined है यह क्या चीज़ defined है तो एक बार ASCII value को difference directly नहीं यह जो provide करता है HTSCMP यह तीन अलग-अलग तरगे की value provide करना चाहता है या तो यह देता है value हमें इस हम पहले comment में लिख लेता है फिर example में दिखते हैं तो यह अगर हमें provide करता है minus 1 तो कब करता है जब A वाली श्रिंग पहले होने चीज़ और B वाली श्रिंग बाद में होने चीज़ है तब तो provide कराएगा यह क्या minus 1 अगर हमार पास यह available है कुछ ऐसा कि A वाली dictionary order में B के बाद में होनी चीज़ है तो provide कराएगा यह 1 बड़ अगर दौनों same है A अगर equal है B के तो उस case में यह provide कराएगा 0 केवल समझने के लिए इस तरीके से हमने लिखा है बाकी यह क्या करता है जैसे dictionary order में कौन सा word पहले आना चाहिए कौन सा बाद में अगर A के बास जो है वो पहले और B के बास जो है वो बाद में आना चाहिए तब तो यह क्या provide करा हमें minus 1. Dictionary order में पहले वाले मला एक थे बीस से चोटा data मानले समझने लिए बात वाला बड़ा data तो to dictionary order में यह अगर पहले वाला छोटा और बाद वाला बड़ा अगर मानला है तो A के अंदर जो भी value और dictionary order में पहले और B के अंदर जो है तब तो प्रवायट करेगा दूसरी वाली डिक्शनरी ओर्डर में पहले उनी स्थायी है, तो प्रवाइट खरहेँगा यह और एक बार इस चीज को समय हाने के लिए और यहाप एक पी वैली जो भी फ्रेंट करवा रहे थें उसे यहां पर हम प्रेंट नहीं करवाते हुए यहां पर जो हम बात कर रहे हैं वो क्या तो हम यहां पर इसकी जो भी वैल्यू है उसे हम इफ एल्स में काम में ले रहा है यहां यहां आप चाहो तो इसे आई में पहले श्टोर करते हैं फिर आई को हम चेक करते हैं कि आई अगर लेस देन है जीरो से मतलब माइनस वन है अब जैसे भी चेक करते हैं अगर वो नेगेटिव है इसका मतलब तो क्या है इसका मतलब परसेंट एस शुट बी अर्लियर थैन परसेंट एस इन लेक्सिकल ओर डिक्षिनरी ओर्डर जो हम खहा रहे हैं डिक्षिनरी में जो आने चीह है और इस केस में अब ए जो है वो पहले और बी जो है वो बात में होनी चीह अगर यह नेगेटिव वैल्यू है तो अगर यह पॉजिटिव वैल्यू है अगर पॉजिटिव वैल्यू जैसे आई ग्रेटर देन अगर जीरो से तो उस केस में क्या होना चीह है तो यह हम मैसेज प्रॉइट कर रहे थे इसमें हम कह रहे हैं पहली श्ट्रिंग दूसरी के बाद में ओनी चीह है लेक्सिकल और में जबकि अगर हम इसके एल्स पर आते हैं तो इसके एल्स पर हम क्या प्रॉइट कर रहे हैं ब udah sick इस तरीके का हम मैसेज प्रॉइट कर रहे हैं कर दो हैउ Lucky , इससी प्रोग्राम में प्रॉइट कर दिखते हैं आगर आपर हम इसके सद्वथी क्यों सिए अगर हम galaxy मीत है एकसी क्यों सब्सद़र, आप जानते हैं तो इस केस में क्या रहा है PQRS कब होनी चीह है बाद में होनी चीह है लेटर देन बाद में ABCD के बाद में वो अवेलेबल होनी चीह है और यहाँ पर अगर हम बात करें अगर यहां पर कुछ ऐसा डेटा अवीलेबल होता सबूस से टाइम एंडर से है तो इस केस में कौ Buenos Allました पहले होना जीओ है बले है की तेहिव फैले काव दिखें करेगा डाप फिर आइक से और आ और आई हैं पहले कौन सा अवाला माद होना चाहिए कोँ सा पेले होना चाहिए और कौन सा आफ मैं होना चाहिए ओर एगर हम हमने यहां पर प्रोवाइट कर दिया सब्सक्राइब तो इस बार डिफ्रेंस आ गया और यह डिफ्रेंस क्यों आया क्योंकि यह जो अभी हमने है फंक्षन देखा एस्टिया सीनपी एस्टिया सी ऐसी एंपी फंक्षन हमारे पास जो अवेलेबल है यह के सेंसिटिव है और के सेंसिटिव मतलब स्मॉल लैटर और कैपिटल लैटर डॉनलों को अलग-अलग ट्रीट करता है और ध्यान से देखने हैं कि कौन सा वाला पहले और कौन सा वाला बाद में है, ओफुली आपको घ्यान होगा, आसकी वैल्यू, small letters, small A की होती है, 97, जब भी capital A की होती है, 65, तो capital वाली value छोटी और small letters वाली value बड़ी होती है, asking value का अगर हम comparison करें, तो, ask value का अगर comparison करें, स्मों लेटर वाली वैल्यू बड़ी और वाली चोटी तो इस केस में क्या कर रहा है स्मॉल वाले वाले को कह रहा है वह बाद में आना चाहिए थाथ और एंड आ थिकर हमन्य तो यहीं पर इसे पता चल जाएगा कि पहले वाला जो है वह बाद में होना चाहिए और दूसरे वाला पहले होना चाहिए बहले ही उसके बाद में पहले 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 होती है इसलिए लेक्सिकल और में यह चाहिए पहले होने चीए इसमॉल लेटर बाद में चीए तो यह स्मॉल लेटर जब पी और टी तो मैच होगी है आई और आई कम इसमेच मिला तो इसमॉल वाला बाद में होना चाहिए इस कैपिटल वाले के वोफली यह आपको आईडिया लगा होगा और सिमिलर मैनर में हम एक और एक्जांपल देखना वो एक्जांपल कैसा जहां अप्राब में इसटीह सीन्पी आई काम मिले रहें हैं केले केस सेंशिटीव को रेप्रेजेट करने के लिए Armor कैसा गटाटैयों लुवान और इस पर्ट्रेटूलर पत्रोंडान रहे हैं यहां पर suppose time and sorry, इसके execution पर एपस compare and execute कर दिये, तो हमने दिया था अभी work and word, इस case में क्या आ रहा है, word वाला पहले होना चाहिए and work वाला बाद में होना चाहिए, तो क्या आ रहा है, work बाद में होना चाहिए, किसके word के, हमाँ पास message आ रहा है, यहीं पर अगर हम execution time पर value provide कर रह and time, तो temperature वाला पहले होना चाहिए, time वाला बाद में होना चाहिए, यह भी हमार पास आ रहा है, बिल्कु वैसे ही, बट अगर हम provide कर रहे हैं यहां पर time and time, तो दौनों same आ रहे थे, इस बार भी same है, लेकिन साथ की साथ अगर यहां पर small letters और capital letters वाला difference आता, केवल, बाकि और कोई difference नहीं, केवल, small और capital letter का difference है, तो बापस से आएगा, बोथ हार same, दौनों same consider हो रहे है, small में दिया, चाहिए, capital में दिया, अगर HDR CMP, I काम में ले रहे हैं, तो case insensitive है, HDR CMP काम में ले रहे हैं, तो case sensitive है, चाहिए आपने time इस तरीके से लिखा होता, and यह दिया जै time, तो यह बोथ हार same, case sensitive, नहीं रखना चाहते है, अगर data को बिना case sensitive माने हुए, आप उनका comparison करना चाहते हैं, तो function काम में ले सकते हैं, HDR CMP, I, आपको यह पता चला वबाद, जो हम कहा रहे थे हैं, आपके बाद, यह value जो दे रहा है, minus 1, 0 and 1, इसका क्या significance बन रहे है, negative value, positive value, आप चाहते है, negative, positive value, तो जब पहली वाली, जो string है, दो parameter दे रहे है, HDR CMP, और HDR CMP, I के अंतर, A और B, तो A वाली string अगर, lexical order में, बाद में होनी चीए, तो देगा यह positive value, जबकि lexical order में वो पहले होनी चीए, तो देगा यह negative value, तो hopefully यहां तकी बात, आप सब को ideal लगा, अब हम जो बात करें, एक छोड़ा सा simple सा topic है, हो topic क्या, तो हम यहां पर बात कर रहे है, character 2D array, character type अगर आपको 1D array clear है, तो 2D array तो बहुत easily आपको clear हो जाएगा, ज्यादा कुछ changes है नहीं, जैसे आप एक integer type 2D array काम में ले रहे थे, कुछ वैसा ही work, बस इस बार character 2D array है, इसका मतलब क्या, character 1D array बहुत सारे provide किये जा सकते है, इसका मतलब 20 rows, जिनके अंदर हरे के अंदर एक character array available है, तो आपको कभी अगर multiple strings user से पूछ लिए, उसके लिए ये काम में लिया जा सकता है, जैसे names अगर हम यहाँ पर पूछना चाहता है, हमने पहले message दिया user के सामने क्या, कि कितने name enter करना चाहते हो, हमने provide के message, enter number of persons, number of student, number of employees, जो भी आपको देना है, इसके nf से read क्या person कितने, वो value तो एक integer value यहाँ नीची है, और हमने read करने जैसे यह n के अंदर, n variable एक integer variable हमने create कर दिया, साथ के साथ variable i हम provide करना है, reason उसका हमें एक loop provide करना है, यहाँ पर i equal 0, i less than n, i plus plus, इस 2d array के अंदर हर एक element जो है, वो represent कर रहा होगा, एक name के लिए memory एक string को, हमने message दिया जैसे enter name, value read करने के लिए, हम यहाँ पर provide कर रहे हैं, या तो scanf percentage के साथ, तो भी हम यहाँ पर दे देंगे names और उसका आई वाला, आई वाली row, या फिर scanf की जगह, आप gets काम में ले सकते हैं, difference आपको hopefully ध्यान है, और gets में क्या कर रहे हैं, हम names एक 2d array available है, उसके एक particular data को fetch करने के लिए कुछ ऐसा provide कर रहे हैं, और यह traversing रहे है, एक character 2d array के लिए, एक string के लिए, और इसी traversing को काम में लेते हुए हम इसे print भी करवा सकते हैं, जैसे अगर हमने यह provide किया, कुछ इस तरीगे से puts किया, तो यह क्या work कर रहा है, वो देख लेते हैं, hopefully आप सभी को यह idea लग रहा होगा, three names दिये ज problem, solution इसका जो हो सकता है, वो हमने last class में भी लिखा था, इस problem को अभी थोड़ दिर बार discuss कर लेते हैं, value दे रहे हैं,